Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो देखिए जो आपका SSC MTS है और इसमें अगर हम बात करें तो यहाँ पर तो अभी तक जो आपका देखिए डाटा जारी किया गया था और रैंक आईक्यू डाटा की बात करें तो यहाँ पर लगभग अगर हम देखें तो आपका सैंतीस हज़ार प्लस तक यहाँ पर जो आपका रैंक आईक्यू डाटा वो देखिए जारी किया गया था। तो इसके बाद अगर देखें तो यहाँ पर जो कैंडिडेट का देखिए आफ्टर नॉर्मलाइजेशन जो उनका मार्क्स बनना है तो वो कितना बनना और वैकेंसी जो आपकी देखिए यहाँ पर है उससे ज़्यादा ही कैंडिडेट का जो मार्क्स है वो काफ़ी अच्छा बनना है। तो इसलिए अब जैसे जैसे यहाँ पर रैंक आईक्यू डाटा जो आपका जारी किया जा रहा है उसके बाद जो कट ऑफ है वो आपकी काफ़ी हाई जाती हुई यहाँ पर दिखेगी, क्योंकि पहले ही देखिए यहाँ पर जो वैकेंसी है वो आपकी काफ़ी कम है। यहाँ पर पंद्रह सौ अट्ठावन आपकी टोटल वैकेंसी और इसमें भी अगर हम देखें तो यहाँ पर जो आपकी देखिए अटेंडेंस हुई थी तो अटेंडेंस की बात करें देखिए फोर्टी वन पॉइंट आपका टू परसेंट तक यहाँ पर जो आपका अटेंडेंस है वो देखने को मिला। तो यह आपका देखिए यहाँ पर अटेंडेंस था जिसमें लगभग यहाँ पर दस लाख चौहत्तर हज़ार दो सौ पैंतीस कैंडिडेट ने एग्ज़ाम को अटैम्प्ट किया है, यानी कि जो आप काफ़ी कैंडिडेट ने एग्ज़ाम को अटैम्प्ट किया, वैकेंसी आपकी काफ़ी कम है। उसके बाद लगातार जैसे जैसे कैंडिडेट अपना रैंक आईक्यू डाटा यहाँ पर शेयर कर रहे हैं तो उनका रैंक जो है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिले और जो कैंडिडेट का मार्क्स यहाँ पर अच्छा बनना आफ्टर आंसर की तो उसमें यहाँ पर उनका देखिए कट ऑफ जो है वो अब ज़्यादा जाने के चांस यहाँ पर देखने को मिले हैं। फिर देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो आपका देखिए रैंक आईक्यू डाटा के बाद जो आपके शिफ्ट जारी किए गए थे, यानी कि शिफ्ट वाइज जो आपका एवरेज स्कोर था और आपकी शिफ्ट कौन सी थी, इजी थी, हार्ड थी या मॉडरेट थी, तो उसी हिसाब से यहाँ पर जो एवरेज है वो देखिए कैंडिडेट का जारी किया गया, यानी कि आपका जो ओवरऑल शिफ्ट थी आपकी किस डेट को शिफ्ट थी, फर्स्ट थी, सेकेंड थी, उसके बाद जो आपका एवरेज बनना वो देखिए कितना बनना है, क्योंकि इसी से आपका जो कट ऑफ है वो देखिए डिसाइड होगा। और इसके बाद जो यहाँ पर कैंडिडेट का नॉर्मलाइजेशन है वो ज़्यादा ही यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो पहले यहाँ पर देखिए तो फर्स्ट आपका यहाँ पर देखिए ट्वेंटी सेवन शिफ्ट में एग्ज़ाम को कंप्लीट किया गया था, यानी कि इसमें देखिए तो तीन शिफ्ट में एग्ज़ाम जो है वो आपका चला था। चौदह सितंबर की सेकेंड शिफ्ट का जो एवरेज है वो देखिए यहाँ पर बनना एटी नाइन पॉइंट आपका थ्री थ्री है। इसके बाद देखिए आठ सितंबर का यहाँ पे थर्ड शिफ्ट है, ये आपकी थर्टी वन एटी वन पॉइंट यहाँ पर थ्री फाइव है। तो ये आपकी देखिए यहाँ पर इजी शिफ्ट है। तो पहले यहाँ पर अगर हम इजी शिफ्ट की बात करें तो इजी शिफ्ट में जो यहाँ पर देखिए चौदह सितंबर का आपका सेकंड शिफ्ट, ये आपका इजी शिफ्ट है, एक नंबर पे ये आपकी देखिए इजी शिफ्ट है। उसके बाद आता है आपका एट सितंबर की थर्ड शिफ्ट का एवरेज जो है वो आपका एटी वन पॉइंट थ्री फाइव है, ये आपकी इजी शिफ्ट है ये सेकेंड नंबर पर। इसके बाद देखिए चौदह सितंबर की आपकी यहाँ पर आती थर्ड शिफ्ट, तो ये भी आपका देखिए यहाँ पर इजी शिफ्ट है। इसका एवरेज भी आप बात करें तो यहाँ पर आता है आपका सेवेंटी नाइन पॉइंट टू सिक्स है। चौदह सितंबर की फर्स्ट शिफ्ट देखें तो यहाँ पर भी आपका देखिए चौदह सितंबर की फर्स्ट शिफ्ट का जो एवरेज है वो भी आपका सेवेंटी एट पॉइंट फाइव टू है। इसके बाद अगर देखें तो आपका यहाँ पर आता है एट सितंबर की सेकेंड शिफ्ट, इसका जो एवरेज है वो भी आपका देखिए सेवेंटी आपका सिक्स पॉइंट यहाँ पर फोर फोर है। तो ये टॉप फाइव जो है वो आपका यहाँ पर इजी शिफ्ट है और इसमें जो कैंडिडेट ने एग्ज़ाम को अटैम्प्ट किया उनका नॉर्मलाइजेशन जो है वो कह सकते हैं कुछ भी होने के चांसेस यहाँ पर नहीं है। फिर भी अगर देखें तो एक से लेकर दो मार्क्स या इसमें ही बस आपका नॉर्मलाइजेशन जो है वो देखने को मिलेगा। फिर देखिए ये आपका यहाँ पर और भी शिफ्ट है जिसमें कैंडिडेट का एग्ज़ाम को अटेम्प्ट किया, तो ये आपकी देखिए इजी टू मॉडरेट है और इसके बाद यहाँ पर मॉडरेट टू हार्ड है। तो ये आपका यहाँ पर देखिए ये मॉडरेट है, हार्ड नहीं है, ये आपका यहाँ पर मॉडरेट है और ये इजी टू मॉडरेट है। तो ये आपकी इसके बाद जो शिफ्ट है वो आपकी यहाँ पर इजी टू मॉडरेट और मॉडरेट शिफ्ट जो है वो यहाँ पर देखने को मिली, जिसका एवरेज देखें तो सेवेंटी थ्री है, सेवेंटी टू है, seventy two point nine one है और जैसे जैसे हम नीचे आएंगे तो आपका जो एवरेज है वो काफ़ी कम यहाँ पर देखने को मिला है। फिर देखिए इसमें अगर देखें तो यहाँ पर टॉप फाइव अगर हम लेके चले तो टॉप फाइव में जो आपकी देखिए यहाँ पर हार्ड शिफ्ट आती है, तो टॉप फाइव में आपकी जो हार्ड शिफ्ट है वो आपकी देखिए एक सितंबर की फर्स्ट शिफ्ट है जिसका एवरेज जो है वो बनना आपका sixty three point eight eight है। छब्बीस आपके देखिए यहाँ पर जो आपकी ट्वेंटी सिक्स यहाँ पर शिफ्ट लगभग आपकी ट्वेंटी सेवन शिफ्ट में एग्जाम को कंप्लीट किया गया। तो बारह सितंबर की देखें तो फर्स्ट शिफ्ट का जो एवरेज है वो आपका sixty five point four zero. पाँच सितंबर की अगर हम सेकेंड शिफ्ट की बात करें sixty four point eight four है। छः सितंबर की सेकेंड शिफ्ट देखिए सिक्सटी एट पॉइंट आपका फोर टू फोर एट है। इसके बाद देखिए छः सितंबर का यहाँ पर आता है आपका थर्ड शिफ्ट, तो छः सितंबर की थर्ड शिफ्ट का देखें तो एवरेज जो है वो आपका सिक्सटी एट पॉइंट यहाँ पर फोर नाइन है। तो ये आपका देखिए यहाँ पर इजी और इसके बाद मॉडरेट टू हार्ड यहाँ पर आपकी शिफ्ट है और इसमें भी काफ़ी नॉर्मलाइजेशन जो है वो देखने को मिलेगा। लगभग आपका देखिए ट्वेंटी सेवन मार्क्स तक यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन जो है वो देखने को मिलेगा। वही अगर हम प्रीवियस ईयर की बात करें, देखिए अभी प्रीवियस ईयर में अगर हम दो हज़ार बाईस का रिजल्ट भी लेके चले आपका हवलदार, तो उसमें भी आपका लगभग ट्वेंटी सेवन मार्क्स तक यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन जो है वो देखने को मिला था। और जैसे जैसे देखिए यहाँ पर आपका जो शिफ्ट है उसके बाद आपका यहाँ पर शिफ्ट वाइज जो कैंडिडेट ने एग्ज़ाम को अटेम्प्ट किया है तो उनका यहाँ पर रैंक आईक्यू डाटा जो है वो जारी किया जा रहा है। तो इसी वजह से आपका यहाँ पर जो और कैंडिडेट ने अपनी रैंक यहाँ पर चेक की है तो उनका रैंक जो है वो लगातार यहाँ पर चेंज इसी वजह से हो रहा है। बहुत सारे कैंडिडेट देखिए इसी वजह से परेशान है कि उनकी रैंक जो है वो चेंज कैसे हो रही। तो क्योंकि जो पहले यहाँ पर कैंडिडेट अपनी रैंक चेक की है तो उसमें काफ़ी कैंडिडेट कम थे ऐसे जिन्होंने अपनी रैंक आईक्यू डाटा पे अपना रैंक जो है वो शेयर नहीं किया। लेकिन आप देखिए जैसे जैसे यहाँ पर टाइमिंग हो रही आपके आंसर की आने के बाद, तो उसमें यहाँ पर कैंडिडेट अपना रैंक आईक्यू डाटा जो है वो शेयर कर रहा है। इसी वजह से आपकी रैंक जो है वो यहाँ पर चेंज होती दिख रही है। फिर देखिए लगभग अगर हम देखें तो यहाँ पर अभी तक जो है वो आपका सैंतीस हज़ार तक यहाँ पर आपका जो रैंक आईक्यू डाटा में कैंडिडेट ने अपना रैंक जो है वो शेयर करी है। और इसमें अगर देखें तो यहाँ पर जो आपकी पहले पोस्ट देखें तो आपकी जो टोटल वैकेंसी वो पंद्रह सौ अट्ठावन यहाँ पर टोटल वैकेंसी है। लेकिन अगर वही हम देखें तो आपका लगभग यहाँ पर सोलह सौ कैंडिडेट ऐसे मिल गए हैं जिनका यहाँ पर आफ्टर नॉर्मलाइजेशन जो मार्क्स बनना है वो बनना आपका वन हंड्रेड थर्टी फाइव। तो ये आपका देखिए यहाँ पर वन हंड्रेड थर्टी फाइव है जिसमें वैकेंसी आपकी देखिए यहाँ पर जो है लगभग पंद्रह सौ अट्ठावन है, लेकिन सोलह सौ कैंडिडेट का यहाँ पर जो आपका देखिए बनना है वो बनना है वन थर्टी फाइव। तो ये आपका देखिए आफ्टर नॉर्मलाइजेशन जो अपने कैंडिडेट ने रैंक आईक्यू डाटा पे शेयर किया है, इसके बाद लगातार यहाँ पर जो और भी रैंक में कैंडिडेट अपना देखिए जिनका हाई मार्क्स होगा उनका भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा मार्क्स देखने को मिला, तो इससे आपकी रैंक जो है वो फिर यहाँ पर चेंज होने के चांसेस बनेंगे। और लगभग अगर हम देखें तो यहाँ पर आपके दस लाख कैंडिडेट ने एग्ज़ाम को अटैम्प्ट किया है, लेकिन उसके बाद भी देखें तो जिनकी यहाँ पर रैंक जो है वो काफ़ी अच्छी बन रही है, तो इसी वजह से अभी यहाँ पर काफ़ी चेंजेस होगा और आपका कट ऑफ जो है वो लगभग यहाँ पर वन फोर्टी तक देखने को मिलेगा। तो बात करते हैं यहाँ पर देखिए फाइनली अगर हम कट ऑफ की बात करें तो देखिए कट ऑफ में यहाँ पर लगातार जो है वो चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन फिर भी अगर हम मान के चले कि यहाँ पर अभी तक जो आपका डाटा शेयर किया गया तो उसमें जो कट ऑफ है वो कितनी जाने की यहाँ पर चांस बनेंगे, क्योंकि देखिए जैसे जैसे यहाँ पर अभी प्रीवियस ईयर में ही आपका रिजल्ट आया तो कट ऑफ जो है वो काफ़ी हाई गई, ये वैकेंसी भी आपकी काफ़ी कम है, कैंडिडेट ने एग्ज़ाम को भी अटैम्प्ट किया और काफ़ी अच्छे कैंडिडेट ऐसे भी हैं जिनका मार्क्स काफ़ी अच्छा बनना, और सबसे बड़ी बात जो है वो प्रीवियस ईयर के कैंडिडेट थे जिनका अभी तक यहाँ पर रिजल्ट नहीं आया तो उनका भी यहाँ पर एग्ज़ाम जो है वो अटैम्प्ट हुआ है, तो इसी वजह से उनका जो स्कोर है वो भी इस ईयर वाले कैंडिडेट के लिए देखिए ज़्यादा देखने को मिला है। तो पहले यहाँ पर देखिए आपके जनरल कैटेगरी और जनरल की बात करें तो यहाँ पर जो आपका स्कोर बनना वन थर्टी सिक्स से वन फोर्टी ज़ीरो तो आपका यहाँ पर चांस रहेगा सिलेक्शन होने का। फिर देखिए ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ओबीसी में यहाँ पर बनना है आपका देखिए 134 से लेकर 136 तक, तो वो यहाँ पर आपका चांस रहेगा। उसके बाद देखिए आता है आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, और ईडब्ल्यूएस में देखिए तो 134 यहाँ से आपका देखिए 133 से लेकर 135 के बीच बनना है तो आपका चांस रहेगा। इसके बाद देखिए एससी कैटेगरी की बात करें तो 128 से लेकर 130 तक आपका चांस यहाँ पर रहेगा। और इसके बाद एसटी की बात करें तो एसटी में यहाँ पर बनना 125 से लेकर 127 तक, तो ये आपका देखिए यहाँ पर अभी तक जो कैंडिडेट का डाटा जारी हुआ उसमें इतना कट ऑफ बनना है। और इसके बाद देखिए आगे भी जो आपका डाटा जारी होगा तो इससे ज़्यादा जाने के चांसेस यहाँ पर नहीं रहेंगे। तो इसमें देखिए तो प्लस फाइव होने के चांसेस आपके हो सकते हैं, लेकिन इतना भी ज़्यादा जो कह सकते हैं कट ऑफ आपकी हाई नहीं जाएगी, लेकिन फिर भी जो इस बार यहाँ पर कट ऑफ है उसमें ज़्यादा ही जाने के चांसेस बनेंगे। तो इतना यहाँ पर बनना है, प्लस फाइव आपका देखिए होने के पूरे चांस रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, चैनल पर रहो तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा जो भी कैंडिडेट यहाँ पर अपने रैंक आईक्यू डाटा शेयर कर चुके हैं उनकी रैंक जो है वो कितनी बन रही है और आपका जो कैटेगरी वाइज यहाँ पर स्कोर है वो कितना बनना है।